Hey guys, this is Mohit Chaubey and you are watching Knowledge Brook. आज हम मध्य प्रदेश हिस्ट्री का सातवां लेक्चर लेंगे और इसमें हम जानेंगे कि गुप्ता एम्पायर के बाद मध्य प्रदेश का इतिहास किस प्रकार रहा। मतलब गुप्त साम्राज्य के बाद मध्य प्रदेश में कौन-कौन से साम्राज्य हुए और उनका मध्य प्रदेश के इतिहास पर क्या-क्या प्रभाव पड़ा। चलिए, ये हमारे सोशल मीडियाज़ हैं जहाँ पे आप हमसे ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपने knowledge Brook का टेलीग्राम ग्रुप अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो उसकी संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके और उसके नोट्स आपको वहाँ से प्राप्त हो सके। अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आगे जब भी कोई वीडियो अपलोड हो उसकी जानकारी आपको मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि यह नॉलेज सबके साथ शेयर किया जा सके और सबका फ़ायदा हो सके। चलिए बात करें कि आज हम इस वीडियो में क्या-क्या डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम पिछले वीडियो का Revision करेंगे, उसमें हमने जो जो पढ़ा था उससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर विचार करेंगे। उसके बाद Hun Dynasty, हून वंश के बारे में जानेंगे, किस प्रकार किन दिशाओं से मध्य प्रदेश को यह प्रभावित करता है। उसके बाद Vakatak Dynasty, औलिकर वंश, फिर परिवारजक वंश और पुष्यभूति वंश के बारे में हम चर्चा करेंगे। चलिए Revision के नज़रिए से कुछ प्रश्नों को हल करते हैं। पहला प्रश्न है, which city is known as Saubhog Nagar? कौन से सिटी को, कौन से शहर को सौभोग मतलब खुद के भोग के लिए, खुद के उपयोग के लिए घोषित किया गया? वह था एरंड सागर के पास है और चंद्रगुप्त विक्रम, समुद्रगुप्त ने इसको सौभोग नगर के रूप में स्थापित किया और सौभोग नगर के रूप में इसको जाना जाता है। अगर प्रश्न आता है कि सौभोग नगर किस शहर को, तो यह एरंड है और किस सम्राट, किस सम्राट के या किस राजा के काल में, तो यह समुद्रगुप्त के काल में। बात करते हैं which Gupta king own the title Vikramaditya और सकारी। कौन से गुप्ता साम्राज्य के राजा ने वका यो विक्रमादित्य या सकारी नाम के जो टाइटल्स हैं या जो नाम हैं वह धारण किए, उपाधियां धारण की, तो वह हैं चंद्रगुप्त सेकंड। चंद्रगुप्त द्वितीय ने ये वकाट विक्रमादित्य या सकारी नाम की उपाधियां धारण की और मुख्य रूप से विक्रमादित्य या सकारी ये उपाधियां तभी धारण की जाती थीं जब शक साम्राज्य के राजाओं को हराया जाता था। माना जाता है कि शकों को हराना काफ़ी मुश्किल होता था। Who is the writer of Devi Chandraguptam? Devi Chandraguptam नाम की जो किताब है उसके लेखक कौन हैं? तो विशाखा दत्त, जिनने मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस भी लिखी है, विशाखा दत्ता के द्वारा देवी चंद्रगुप्तम लिखी गई है और यह चंद्रगुप्त द्वितीय के विषय में संपूर्ण जानकारी देती है। उसके बाद Dhruv Swamini was wife of which ruler? इतिहास में एक रानी का जिक्र होता है जिनको बचाने के लिए काफ़ी युद्ध हुए, उनका नाम था ध्रुव स्वामिनी और वह किस राजा की पत्नी थी? तो रामगुप्त, जो कि गुप्त साम्राज्य से संबंधित हैं और चंद्रगुप्त द्वितीय के भाई थे, उनकी यह पत्नी थी और उनने शक से, एक शक साम्राज्य के राजा से ये हार गए थे और इन्होंने अपनी पत्नी को ध्रुव स्वामिनी जी को समर्पित कर दिया था। तो रामगुप्त की पत्नी है और ये शकों से हार गए थे और शक, जिस शक साम्राज्य के राजा से ये हारे थे उसको चंद्रगुप्त द्वितीय ने मार गिराया, साथ ही अपने भाई की भी हत्या कर दी क्योंकि उनने अपने घर की स्त्री को, अपने घर की आन बान शान को समर्पित कर दिया था। बात करें अगले प्रश्न की, who declared himself Samrat of Gupta empire? किस राजा ने अपने आप को गुप्ता एम्पायर का, गुप्ता साम्राज्य का सम्राट घोषित किया? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, जिनको हम द्वितीय चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य नाम से भी जानते हैं, तो इन्होंने सम्राट की उपाधि ली। तो हम चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की बात करें तो इनने काफ़ी महत्वपूर्ण काम किए अपने जीवन में। तो जितने भी प्रश्न इनसे संबंधित हैं उन पर हम विशेष ध्यान रखेंगे। काफ़ी प्रश्न चंद्रगुप्त विक्रमादित्य पे बनते हैं। Which Chinese traveller visited Malwa during Gupta empire? कौन सा चाइना का ट्रैवलर, चाइना का जो व्यक्ति था वह गुप्ता साम्राज्य के दौरान मध्य प्रदेश विजिट करता है, मध्य प्रदेश से होकर जाता है, तो वह थे फाहियान। फाहियान ने गुप्ता एम्पायर के दौरान मध्य प्रदेश की जो है यात्रा की। उसके बाद अगला प्रश्न है, Bandhuvarman was governor of which region under which king? किस राजा के अंतर्गत बंधुवर्मन मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के गवर्नर प्रशासक थे? कुमारगुप्त के दौरान बंधुवर्मन मध्य प्रदेश के प्रशासक रहे। Who captured Malwa during Skandagupta? Skandagupta के दौरान, स्कंदगुप्त के शासनकाल के दौरान मालवा पर कब्जा किसने किया? तो नागेंद्र सेन कैप्चर्ड मालवा। नागेंद्र सेन ने जब स्कंदगुप्त शासक हुआ करते थे तो मालवा पर कब्जा कर लिया, but Skandagupta later take it back. मतलब जब बाद में स्कंदगुप्त आ जाते हैं, एक्चुअली स्कंदगुप्त बिजी थे दूसरे युद्धों में, तब नागेंद्र सेन ने स्कंदगुप्त की मालवा के ऊपर एब्सेंस का फ़ायदा उठाया। जब स्कंदगुप्त मालवा के क्षेत्र में नहीं थे तब नागेंद्र सिंह मालवा आते हैं और मालवा पर कैप्चर, मालवा को कब्जे में ले लेते हैं। लेकिन स्कंदगुप्त सक्षम थे, उनने बाद में नागेंद्र सेन से अपना क्षेत्र हासिल कर लिया। अगला प्रश्न, which inscription talked about Skandagupta? कौन से इंस्क्रिप्शन के, कौन से अभिलेख के माध्यम से स्कंदगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है? तो कॉपर इंस्क्रिप्शन इंदौर के विषय के माध्यम से हमें स्कंदगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है। स्कंदगुप्त एडेड तेली श्रेणी, जो ऑयल गिल्ड्स होते हैं, इनको इनने आर्थिक रूप से सहायता प्रदान की and promoted trades and commerce, और अपने राज्य में जो भी ट्रेड और कॉमर्स था, व्यापार था, उसको प्रोत्साहन दिया। Which military commander associated with iron inscription? कौन सा ऐसा जो सैनिक था, जो कि या सैनिक राजा का सैनिक था, जो कि एरन के जो इंस्क्रिप्शन है जिससे हमें बाद में सती के एविडेंस भी मिलते हैं, सती की जानकारी, सती प्रथा की जानकारी मिलती है, उससे संबंधित है। तो जो गोपीराज हैं ये भानुगुप्त के सैनिक थे। भानुगुप्त की सेना में एक सैनिक थे जिनकी मृत्यु और उनकी पत्नी के सती होने की जानकारी हमें एरण के इंस्क्रिप्शन, एरण के आलेख से मिलती है। माना जाता है कि सती प्रथा का जो मुख्य साक्ष्य है कि भारत में यह चलती थी, इसकी जो साक्षात जानकारी एरण इंस्क्रिप्शन से मिलती है। और ध्यान रखेंगे कि गोपीराज के विषय में यह इंस्क्रिप्शन है और उस समय गोपीराज जो हैं भानुगुप्त के सैनिक हुआ करते थे। Where did the first evidence of sati collected? बिल्कुल हमने डिस्कशन कर लिया एरन इंस्क्रिप्शन जो कि सागर के नज़दीक है। चलिए अब हम बात करेंगे हून एम्पायर की, हून वंश की, कि किस प्रकार मध्य प्रदेश के इतिहास को हून वंश प्रभावित करता है। ये काफ़ी डेंजरस ट्राइब है चाइना की और गुप्ता काल के दौरान इनने काफ़ी मध्य प्रदेश को प्रभावित किया और ये जो हैं एंटर करते हैं मध्य प्रदेश की हिस्ट्री में। तो इनको हम अपलातीज या हून्स के नाम से जानते हैं और मुख्य रूप से ये चाइना की ट्राइब है, चाइना की एक जनजाति है जो हिमालय के उस पार रहा करती थी और साम्राज्य विस्तार की नीति, जैसे कि और हमने देखा इंडो ग्रीक्स और बाकी कुषाण्स वगैरह, उसी प्रकार यह भी साम्राज्य विस्तार और रिसोर्सेज जो कि भारत में काफ़ी ज़्यादा थे, उनकी लालच में भारत में एंटर करना चाहती थी। इनने इंडिया पे अटैक किया और स्कंदगुप्त के द्वारा इनको भगा दिया गया। लगभग 50 साल बाद इनने वापस इंडिया पर अटैक किया, इनने कश्मीर पर कब्जा कर लिया और इनका जो लीडर था उस समय उसका नाम था तोड़ामन। उसके बाद वारह आइडल इंस्क्रिप्शन जो कि एरण में ही मिलता है, वारह मूर्ति बनी हुई है एरण में, सागर में, वहाँ से जो जानकारियाँ मिलती हैं वो तोरामन की मध्य प्रदेश में प्रेजेंस के, उनके मध्य प्रदेश में पाए जाने की, कि मध्य प्रदेश वो होके गए, मध्य प्रदेश में उनने जो भी विजय पताकाएँ लहराई हों उनके बारे में जानकारियाँ मिलती हैं। तोरामन के कुछ सिक्के भी मिलते हैं जिनको, जिनमें महाराजाधिराज लिखा हुआ मिलता है। उसके बाद बात करते हैं मिहिरकुल की, तो ये तोरामन के पुत्र थे। इनने मालवा के ऊपर अटैक किया, बिल्कुल ये साक्षात इनके मालवा के ऊपर अटैक के संकेत और सबूत मिलते हैं। मोखरी किंग यशोवर्मन ने डिफेंड किया और ग्वालियर इंस्क्रिप्शन, ग्वालियर का जो आलेख है उससे हमें जानकारी मिलती है कि मिहिरकुल जो है मध्य प्रदेश में आया था, मध्य प्रदेश में पाया गया था। चलिए, तो हमने इस तो हून्स के बारे में जाना कि मुख्य रूप से ये चाइना की एक ट्राइबल जनजाति है। उसके बाद स्कंदगुप्त के टाइम इसका पहला अटैक होता है, दूसरा अटैक लगभग 50 साल बाद होता है। कश्मीर पर यह कब्जा कर लेते हैं, वहाँ का शासक बनता है तोरामन। बारह आइडल जो बारह मूर्ति है एरण में, उससे हमें तोरामन के बारे में जानकारी मिलती है। महाराजाधिराज नाम के उपाधि से इसने अपने आप को संबोधित करवाया। मिहिरकुल जो कि तोरामन का पुत्र था, वह मध्य प्रदेश के ऊपर अटैक करता है मालवा के क्षेत्र में। मोखरी वंश के राजा यशोवर्मन इसको डिफेंड करते हैं और ग्वालियर इंस्क्रिप्शन से मिहिरकुल के मध्य प्रदेश में पाए जाने की जानकारी मिलती है।
आगे बात करेंगे हम वकाटक वंश की। वक, वकाटक वंश जो डेढ़ सौ ईस्वी से साढ़े चार सौ ईस्वी के दौरान इनकी जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। इसके फाउंडर थे विंध्य शक्ति, जो कि एक लोकल कम्युनिटी है, एक लोकल लोगों का समूह था या लोकल राजा थे ये। और विंध्य शक्ति ने अपनी जो कैपिटल है यह नर्मदा के साउथ में शिफ्ट कर दी, नर्मदा के दक्षिण में अपनी जो राजधानी है उसको स्थापित किया। और इनकी बत्सगुल्म जो कि डिस्ट्रिक्ट बेसिन महाराष्ट्र, बेसिम महाराष्ट्र में बत्सगुल्म नाम की जगह है उस समय और अभी उसका नाम, तो यहाँ इनने अपनी जो कैपिटल थी, जो राजधानी थी, वह स्थापित की थी। उसके बाद आते हैं प्रवरसेन, जिनने चार अश्वमेध यज्ञ करवाए। यह अश्वमेध यज्ञ काफ़ी महत्वपूर्ण यज्ञ माने जाते थे। यह माना जाता था कि जब राजा अपने अश्व को छोड़ देता था और जितने राज्यों से वह अश्व निर्भीक रूप से गुजर जाता था और कोई भी राजा अगर चुनौती देना चाहे तो वह दे सकता था और अगर जीत जाए तो जीत जाए, अन्यथा जितने भी राज्यों से वह अश्व गुजरेगा वो तमाम राज्य उस राजा के अधीन हो जाएंगे। उसको हम कहते हैं कि एक तरीके से टैक्स पे करेंगे अपने संरक्षक के रूप में, उस राजा से हफ्ता वसूली होती है अगर <laughs> आज के टर्म्स में समझे तो। एक तरीके से राजा बहुत सारे राजाओं के ऊपर कमांड हासिल कर लेता था, नियंत्रण हासिल कर लेता था। तो काफ़ी अच्छे राजाओं के साथ, इन नांग डायनेस्टी के साथ जो शादी के रिश्ते हैं वह स्थापित किए। और पवाया ग्वालियर की जो डायनेस्टी थी उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो जो पवाया या पवाया ग्वालियर का पुराना नाम या ग्वालियर क्षेत्र का पुराना नाम पवाया है, जहाँ की नांग डायनेस्टी के साथ, नांग वंश के साथ इनके शादी संबंध थे। उसके बाद इनने अपने जो जितना भी इनका साम्राज्य है इनको इनने चार भागों में अपने चार पुत्रों के नाम विभाजित कर दिया, जिनके बारे में हम आगे देखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे हम नंदीवर्धन की, जो कि पुरिक ब्रांच इनको प्राप्त हुई। इन्हीं के जो हम बात कर रहे हैं विंध्य Vakatak Dynasty की, वकाटक वंश की, उसकी एक पुरिक ब्रांच, पुरिक शाखा नंदीवर्मन को प्राप्त हुई और जिसकी कैपिटल, जिसकी राजधानी नागपुर थी और इसके जो फाउंडर हैं वह थे रुद्रसेन फर्स्ट। और वकाटक रोल जो रूलर्स हुए हैं महत्वपूर्ण, उनकी बात करें तो प्रवरसेन प्रथम, जिनने चार अश्वमेध यज्ञ करवाए। उसके बाद प्रवरसेन द्वितीय, जिनने सेतु बंधा एपिक है एक, एक जैसे जिस प्रकार रामायण और महाभारत हैं उसी प्रकार एक महापुराण टाइप का सेतु बंधा है और जिसको एक काल्पनिक घटनाओं के आधार पर लिखा गया है, हम ये कह सकते हैं, या उस समय की जानकारी देता है। और इसको रावण वही भी कहा जाता है। उसके बाद सर्वसेन प्रथम की बात करें तो इनने हरि विजय नाम के कुछ किताबें लिखी और इसका ही कुछ पार्ट था गाथा सप्तशती। हरि विजय का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है गाथा सप्तशती, इसका नाम याद रखेंगे और ये हरि विजय से संबंधित है।
चलिए और बात करते हैं Olikar dynasty, ओलिकर वंश की, जो कि चौथी से छठवीं शताब्दी के दौरान मध्य प्रदेश में प्रभाव रखते हैं। इनके फाउंडर थे जयवर्मन, जो कि दासपुर मंदसौर से संबंधित हैं। दासपुर मंदसौर में इसका, आ, इनका क्षेत्र रहा। उसके बाद सिंहवर्मन जयवर्मन के बाद आए और उसके बाद नरवर्मन इनके बाद आए। तो हम एक इनका जो वंश वृक्ष है उस पर नज़र डालेंगे तो याद रखेंगे कि ओलिकर वंश के जो महत्वपूर्ण राजा हुए जयवर्मन, सिंहवर्मन और नरवर्मन। ओलिकर वंश के राजाओं के नाम के साथ वर्मन लगा हुआ है, तो याद रखेंगे कि आ, हम हर जगह तो नहीं कह सकते, लेकिन यहाँ अगर आपको जयवर्मन, सिंहवर्मन और नरवर्मन हैं तो आप इनके नाम याद रखने में सहायता होगी, ये वर्मन हिंट हो सकती है, और साथ ही ओलिकर वंश के ये संबंधित हैं। प्रश्न आ सकता है कि जयवर्मन किस वंश से संबंधित हैं, तो याद रखेंगे कि ओलिकर वंश से। इसी प्रकार सिंहवर्मन और नरवर्मन के विषय में बार बार दोहराइए, याद हो जाएगा। चलिए उसके बाद बंधुवर्मन के बारे में थोड़ा सा देख लें। इनने कुमार गुप्त की सुप्रीमेसी, कुमार गुप्त की जो वहाँ पे अधिकार क्षेत्र है उसको इनने स्वीकारा, इनने माना कि ये कुमार गुप्त इनके जो भी हैं राजा होंगे या हेड होंगे। उसके बाद दासपुर इंस्क्रिप्शन मंदसौर में जो कि स्थापित है उससे कुछ जानकारियाँ मिलती हैं, उस पर एक नज़र डालते हैं। तो Bandhuvarman granted financial aid to Tadavi guild, जो तंदावी गिल्ड्स हैं, जो कि ये तंतुवाय गिल्ड्स हैं, उनके लिए जो मतलब तंतुवाय मतलब जो धागा बनाने वाली समूह है या जाति है, उसके लिए इनने काफ़ी ज़्यादा आर्थिक सहायता प्रदान की। तो जो तंतुवाय, जैसे कि उस शब्द से ही समझ में आ रहा है, तंतु मतलब धागा और तंतुवाय मतलब धागा बनाने वाले, तो यान मैन्युफैक्चरर्स थे ये, और फॉर कंस्ट्रक्टिंग सन टेम्पल, और इनने जो सूर्य मंदिर है जो कि यही मंदसौर के क्षेत्र में स्थापित है, इनके निर्माण के लिए भी इनने काफ़ी खर्चा किया। चलिए आगे बात करें यशोवर्मन। यशोवर्मन जो कि 530 से लेके 570 एडी के दौरान मोखरी और ओलिकर वंश के एक राजा हुए हैं। इनने मंदसौर के क्षेत्र में लगभग छठवीं शताब्दी के दौरान राज्य की दसपुर इंस्क्रिप्शन, दसपुर आलेख से इनके बारे में जानकारी मिलती है। इनका काफ़ी बड़ा एम्पायर था दक्षिण भारत में। इनके जो कोर्ट राइटर, जो इनके जो दरबारी लेखक थे वो वो थे बकपति राज, और बकपति राज ने लिखा है गोदवही इंस्क्रिप्शन, जिससे जानकारी मिलती है कि इनकी जितनी भी विजय थी, जितने भी इनके साम्राज्य विजय इनने किया है नॉर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में, उसकी जानकारी यशोवर्मन के बारे में वकपति राज के द्वारा लिखी गई, जो कि गोदवही, गोदवही नाम की जगह जो यहीं इसके पास है मध्य प्रदेश में मंदसौर के पास, उससे इनकी जानकारी मिलती है। इनने हून्स को भी हराया और मिहिर कुल को हराने की जानकारी यशोवर्मन के माध्यम से, यशोवर्मन की इंस्क्रिप्शंस के माध्यम से मिलती है।
चलिए, मिहिरकुल हून्स थे, याद रखेंगे। हमने लोगों सबसे पहले आज के लेक्चर में मिहिरकुल के बारे में डिस्कस किया था। ये तोरामन के पुत्र थे, मालवा के क्षेत्र में इनने आक्रमण किया था। उसके बाद आते हैं हम परिवारजक वंश के बारे में देखेंगे। तो Parivarjak Dynasty की बात करें तो मुख्य रूप से परिवारजक पन्ना, परिवारजक पन्ना इस प्रकार से इस लोकेशन को आप याद रखेंगे, पन्ना क्षेत्र में परिवारजक वंश हुआ है। ये लगभग संपूर्ण बुंदेलखंड में इनने अपना विस्तार किया। इनके फाउंडर थे देवदय, देवदय का नाम याद रखेंगे। उसके बाद मोस्ट पावरफुल किंग हस्तिन इनके राज्य में हुए हैं, जिनको खो और मझगुआ कॉपर इंस्क्रिप्शंस के माध्यम से जानकारी प्राप्त की जा सकती है। ये खो और मझगुआ जो कि पन्ना के काफ़ी निकट क्षेत्र हैं। मझगुआ में तो आप ये भी देख सकते हैं कि वहाँ जो एनटीपीसी के प्लांट्स भी हैं, mineral national mineral development corporation के। उसके बाद बात करेंगे, मतलब एनटीपीसी मुख्य रूप से जितने भी मिनरल्स हैं उसके लिए एक कंपनी है जो भारत सरकार के लिए खनन का कार्य करती है। चलिए, और दूसरे रूलर्स की बात करें, हाँ एक चीज़ और, मज मझगुआ में हीरे की खानें मिलती हैं, तो ध्यान रख, याद रखेंगे कि ये आर्थिक रूप से काफ़ी महत्वपूर्ण जगह है। मझगुआ, हीरे की खदानें, एनटीपीसी, ये कुछ शब्द हैं जिनको याद रखेंगे। पन्ना से करीब हिनौता की तरफ जाते हुए ये 15 से 20 किलोमीटर दूर मिलता है। चलिए अदर रूलर्स की बात करें तो प्रभांजन और दामोदर इसके जो परिवारजक वंश है महत्वपूर्ण राजा हुए। इसकी कैपिटल की बात करें तो उच्चकल्प या फिर उच्चारा नाम से इसकी कैपिटल को वर्तमान में जाना जा सकता है। आगे बात करें तो उच्चकल्प के बारे में जानें तो present day Uchchara Satna district के नज़दीक इसकी कैपिटल देखी जा सकती है और पन्ना सतना की दूरी लगभग 70 किलोमीटर है और उसी के आसपास आपको उच्चकल्प या उच्चारा जो शहर है या जो कस्बा है वह देखने को मिल जाएगा। अदर इंपॉर्टेंट रूलर्स की बात करें, महत्वपूर्ण राजा जो इस दौरान हुए, औगदेव, कुमारदेव, जय स्वामिन और इनने जो महत्वपूर्ण टाइटल्स थे, इन महाराजाधिराज के टाइटल जो काफ़ी महत्वपूर्ण, काफ़ी बड़ा एक खिताब है, एक बहुत बड़ा पदवी है, ये इनने धारण करी। चलिए, और ये सभी Parivarjak Dynasty से संबंधित थे। आप नाम स्क्रीन पर दिख रहे हैं, सबको पढ़ सकते हैं और नोट्स में बना सकते हैं। आपको नोट्स मिल जाएंगे टेलीग्राम ग्रुप पर। उसके बाद बात करते हैं हम पुष्यभूति वंश की। तो पुष्यभूति जो है वर्धन एम्पायर के नाम से भी जानी जाती है। हर्षवर हर्षवर्धन का नाम आपने सुना होगा। और बात करें राज्यवर्धन जो कि हर्षवर्धन के भाई थे, इनको मालवा के राजा देवगुप्त ने मार डाला। हर्षवर्धन जो है मूवी में एंटर करते हैं। हर्षवर्धन अपने भाई की मृत्यु का बदला लेना चाहते हैं देवगुप्त से, इसलिए वह देवगुप्त को मार डालते हैं और मालवा का कुछ हिस्सा कब्जे में ले लेते हैं। जो उनकी विडो सिस्टर थी राजश्री, मतलब मुख्य रूप से जो राज्यवर्धन है, वह अपनी बहन के पति की रक्षा करने के लिए जो देवगुप्त है उससे लड़ाई करने जाते हैं। तो इस क्योंकि वे इनकी जो विडो सिस्टर हैं, जो इनकी विधवा बहन थी राजश्री, उनके पति जो थे कन्नौज के राजा हुआ करते थे और उनका नाम था ग्रहवर्मन, जिनको देवगुप्त ने मार डाला था। कुल मिला के कहानी ये थी कि राजश्री के पति ग्रहवर्मन के ऊपर देवगुप्त ने हमला किया। देवगुप्त के की जान बचाने के लिए राज्यवर्धन इस युद्ध में कूदते हैं और देवगुप्त ने जो ग्रहवर्मन की रक्षा नहीं, देवगुप्त ने ग्रहवर्मन को भी मार डाला और राज्यवर्मन को भी मार डाला। आप पूरा प्लॉट याद रखेंगे कि राज्यवर्मन और हर्ष राज्यवर्धन और हर्षवर्धन भाई थे, इनकी एक बहन थी राजश्री, उनकी शादी होती है ग्रहवर्मन से, जो कि कन्नौज के राजा हुआ करते हैं। कन्नौज के राजा ग्रहवर्मन के ऊपर देवगुप्त हमला करते हैं और देवगुप्त के हमले को, हमले से ग्रहवर्मन को बचाने के लिए राज्यवर्मन उनकी सहायता करते हैं और राज्यवर्मन का और ग्रहवर्मन का दोनों का वध देवगुप्त के माध्यम से, देवगुप्त के द्वारा कर दिया जाता है। अब हर्षवर्धन अपनी विधवा बहन की रक्षा करने के लिए, मतलब अपने जीजा की मौत का बदला लेने के लिए और अपने भाई की मौत का बदला लेने के लिए इस युद्ध में एंटर करते हैं। ये इनकी जो बहन है राजश्री, ये कहीं जंगल में गुम जाती हैं और लेकिन हर्षवर्धन इनको मालवा के जंगलों में खोज लेते हैं और इनको दिवाकर मित्र, दिवाकर मित्र जो इनके पुराने टीचर हुआ करते थे, उनके माध्यम से खोजा जाता है। आगे बात करेंगे तो हर्षवर्धन जो कि पुलकेशिन सेकंड के द्वारा हरा दिए जाते हैं और नर्मदा के दक्षिण में यह युद्ध होता है और इसके एविडेंस हमें ऐहोल इंस्क्रिप्शन के माध्यम से मिलते हैं और ह्वेनसांग भी इस विषय में जानकारी देते हैं। याद रखेंगे कि हर्षवर्धन के दौरान ह्वेनसांग मध्य प्रदेश या भारत की की विजिट करते हैं, भारत घूम कर जाते हैं। तो हर्षवर्धन ह्वेनसांग एच एच से दोनों नाम शुरू होते हैं। याद रखेंगे कि हर्षवर्धन ह्वेनसांग, वहाँ हमने देखा था गुप्ता एम्पायर के दौरान भी एक जो है ट्रैवलर भारत की विजय विजिट करते हैं, तो उनका नाम आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा है तो। तो यहाँ पे पुलकेशिन सेकंड का एक महत्वपूर्ण नाम है। माना जाता है कि हर्षवर्धन जब विजय के पताका लेके निकले, मतलब युद्ध करने के लिए निकले, तो काफ़ी ज़्यादा साम्राज्य विस्तार की भावना से इनने काफ़ी बड़े साम्राज्य को अपने राज्य में मिला लिया। लेकिन नर्मदा के दक्षिण में पुलकेशिन सेकंड हुए, पुलकेशिन द्वितीय हुए, जिनने हर्षवर्धन को हरा दिया। तो इस प्रकार हर्षवर्धन जो अविजयी राजा थे, पुलकेशिन द्वितीय से हार गए। और याद रखेंगे कि यहाँ ह्वेनसांग जो कि हैं, इनके सबूत हमें प्राप्त होते हैं जो पुष्यभूति वंश के दौरान मध्य प्रदेश विजय, मध्य प्रदेश विजिट करते हैं, मध्य प्रदेश घूमने आते हैं और इन ये यह भी बताते हैं कि पुलकेशिन द्वितीय को हर्षवर्धन ने हराया। साथ ही ऐहोल इंस्क्रिप्शन से भी हर्षवर्धन की पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा जो हार है उसके बारे में जानकारी मिलती है। चलिए, तो यह था आज का पूरा डिस्कशन। उम्मीद करते हैं कि आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आई होंगी और जो भी कन्फ्यूज़न है आप रिवाइंड करके देख सकते हैं। पूरे नोट्स आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए knowledge Brook. Thank you so much.